प्रदानमंत्री मोदी ने पुर्वो प्रास्ट्रपती नाइडु को लिखा पत्र स्वतुटनता सेना नी बिनोवा भावे से की तुल्णा पीम मोदी ने वैंक्या की वाकपट्वा की सराहना करते हुए उनकी तुन्ना प्रसिद गांदिवादी और स्वतंचता सेनानी बिनोवा भावे से की है पीम ने कहा कि वे याने की बिनोवा जानते थे कि यतोचित शब्दों का उपियोग करते हुए किसी चीज को सटीक तरीके से कैसे कहा जा सकता है प्रधान मंतरी नरीदर मोदी ने यो प्रास्टपती एम वेंक्या नाइडू की विचारधारा को लेकर प्रतिबद्दा की प्रशंसा करते हुए कहा कि इसी कारण से वे एक ऐसी पार्टी में शामिल हुए जिसकी उनकी राज आंद्रप्रदेश में मामूली उपस्तिती थ उद्वार को प्रास्टपती पत से रिटाइल हुए वेंक्या को लिखे विदाई पत्र में मोदी ने कहा कि उनकी ऊज्जा प्रभावित करने वाली है। पियम मोजी ने वैंक्या की वाक पट्रता की सराहा करते हुए उनकी तुलना प्रसिद गांदिवादी और स्वतंत्रता सिरानी बिनोवा भावे से की है। पियम ने कहा कि वे यानि की बिनोवा जानते थे कि यतोंचित्न शब्दों का उपयोग करते हुए किस चीज को सटी तरीके से कैसे कहा जा सकता है। जब मैं आपको सुनता हूँ तो उसी विद्वता को देखता हूँ। आपके अंदर सोताओं को मंत्र मुद्ध करने और चीजों को साधरन तरीके से कहने की शब्ता है। नाइडू को लिखे पत्र में प्रधान मंत्री ने कहा आपकी उर्जा असरकारी है, आपकी बुद्धी और ग्यान में इसे देखा जा सकता है। आपकी पंक्ती वाली चुटीरी टिपडियों की हर जगय प्रशन सा होती है। आपकी सबसे बड़ी शक्तियों में वाकपटता हमेशा से शामिल रही है। नाइडू की विशिस्ता का उलेक करते हुए मोदी ने लिखा कि नेलोर की छोटी सी गलियों से उपराश्ट पती बनने तक आपकी यात्रा उतक्रस्ट और प्रेड़ना दाई रही है। जब भी कोई चुनोती आब रोध आया तो उसने आपके काम करने के संकल्प को और अधिक मजबूत ही किया। आपके प्रियासत की सफलता सभापती के रूप में आपके कारेकाल के दौरान राजस्थभा की उत्पादक्ता में रिकॉर्ड प्रद्धी में चलगती है। पत्र में प्रद्धानमंत्री ने उस समय को भी याद किया जब भाजपानिता लाल कृष्ण अडवानी राजनीतिक छेक्र में सक्विय थे और नाइडू के साथ उनका जुड़ाओ था। उन्होंने लिखा कि इससे जुड़ाई किस्ता जो मेरे दिमाग में आता है। अडवानी जी की रत्यात्रा के दौरान मुझे विभिन संगठनात्मक कर्तव दिये गए थे। और मैं यात्रा पर नजर रख रहा था। एक मौके पर मैंने अडवानी जी के साथ जा रहे सुरक्षा कर्वियों से उनके अनुभब के वारे में पूछा। और उनमें से एक ने मुझे बताया कि अंदर प्रदेश में कुछ कारेक्रम विशेश रूट से सुखद थे। आपने खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल ABD News 24 x 7 को सब्सक्राइब कर बल आइकन को प्रेस करें।